नमस्कार, स्वागत था एक बार फिर से राजनीतिक अखारा में इस देश में मिली जुली सरकारों के स्थायत्व का रेकॉर्ड भी मिला जुला ही रहा है बिभिन दलो के गटजोर से बनी सरकारों ने चार दफ़ा अपना कारेकाल पूरा किया तो अन्य मामलों में इतनी ही दफ़ा समय से पहले सरकारे गिर गई एक बार फिर 2019 के चुनाव के बाद मिली जुली सरकार बनने की जब संभावना जाहिर की जा रही है तो उसके स्थायत्व को लेकर भी अभी सही सवाल उठने लगे हैं ऐसे में पिछले रिकॉर्ड को देख लेना दिल्चस्प होगा कभी कभी सवाल उठता है कि इसके लिए नेता जिम्मेदार रहें या जनता ऐसे में अधिकतर मतदाता यही चाहते हैं कि अनावश्यक चुनावों की नौवत ना आए अब देखना है कि आगे क्या होता है वै या फिर पूरा नहीं होने दिया गया। लोकसभा का मध्यावधी चुनाव 1971 में करवा दिया। वैसा करने के लिए उनकी कोई मजबूरी नहीं थी। 2004 और 2009 में गठित मिली जुली मन मोहन सिंग सरकार ने अपने कारेकाल पूरा किये। नबे के दशक्त में बारी बारी से हडी देवगौरा और आईके गुजराल के नेतरित में बनी सरकारें अपने कारेकाल पूरे नहीं कर सकी। 1998 में अटल बिहारी बाजपई के नेतरित में गठित मिली जुली सरकार भी नहीं चल सकी। आजादी के बाद के पहले पांच चुनाबों में कॉंग्रेस को पूर्ण बहुमित मिला था। सरकारे चलती रही। आपातकाल में 1976 में लोगसभा की आयू एक साल बढ़ा दी गई थी। 1989 से इस देश में राजनीतिक और स्थिर्ता का दौर चला। राजियों में तो यह दोर 1967 के बाद से ही चल परा था। केंदर में 1984 के बाद पहली बार 2014 में किसी एक दल को लोगसभा में पूर्ण वहुमित मिला। 2014 में गठित नरेंद्र मोदी सरकार अपना कारेकाल पूरा करेगी इसमें कोई शक नहीं है। पर 2019 के लोगसभा चुनाब के बाद लोगसभा में दलगत स्थिति क्या होगी इसका कोई अनुमान लगाना अभी काफी कठिन है। दरशल 2014 की चुनाब में कोंगरेस की भारी हार के बाद और भी इस्थित्य अनिस्चित हो गई है। इस चुनाब में कोंगरेस को मात्र 44 सीटे मी ले थी। राजनीतिक अईस्थिर्ता और अनिश्चित्ता का सबसे बड़ा कारण है कॉंग्रेस का कंजोर होना एक समय ऐसा भी था जब कॉंग्रेस देश का पर्याय बन चुके थी यह और बात है कि हर बार उसे 50% से कम ही वोट मिले कॉंग्रेस को लोगसभा चुनाम में छे बार 300 से अधिक सीटे आई तीन बार 200 से अधिक सीटे मिले छे बार 100 से अधिक सीटे आई एक बार तो 44 सीटे ही मिल पाई 2014 में सबसे कम 44 और 1984 में सबसे अधिक 404 सीटे हाल में कॉंग्रेस की स्थिती में सुधार जरूर हुआ है पर सुधार की रफ्तार इतनी तेज नहीं है कि इस बात का पक्का अनुमान लगाये जा सके कि कॉंग्रेस को अगले बार बहुमत मिल ही जाएगा बीजेपी 2014 बाली स्थिती पर पहुंचेगी यह भी नहीं कहा जा सकता हार राजनीतिक हलकों में यह अनुमान लगाये जा रहा है कि यदि मोदी सरकार ने इस बीच कुछ चौकाने वाले फैसले किये तो उसे एक वार फिर बहुमत मिल सकता है जो हो अधिकतर राजनीतिक पंडितों का यहीं अनुमान है कि सरकार जिस पक्च की भी बने मिली जुली ही होगी हाला कि मिली जुली से भी क्या घवराना जबकि स्थाहित्व के मामले में मिला जुला अनुभब रहा है हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद आप हमारे प्रोग्राम को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और हमारे एप को गूगल प्ले स्टूर से डाउनलोड भी कर सकते हैं तैंक्यू